हलो फ्रेंज तो भारतेय समिदान के टेस्ट का आज पार्ट 6 है पार्ट 5 तक हो चुका है जो लोग नहीं देखे हैं निचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है वहाँ से अब देख सकते हैं तो डेली हम लोग 25 कोशन का टेस्ट लगा रहे हैं और सारे चलिए दो सकेंड का टाइम दूँगा वीडियो को रोक कर एंसर टिक करिए उसके बाद मेरे अंसर सुनिए चलिए पहला कोशन सम्ता वा समानता का अधिकार का वनन समिधान के किस अनुछेद में किया गया है 25 कोशन है आप जितना भी स्कोर करेंगे नीचे कमेंट करके तो बताइए इस कोशन का सही उत्तर क्या है सम्ता वा समानता का अधिकार का वनन समिधान के किस अनुछेद में किया गया है तो इस कोशन का सही उत्तर है ओप्शन दी अनुछेद 14 से लेकर अनुछेद 18 तक सम्ता वा समानता का अधिकार का वनन किया गया है स्वतंतरता का अधिकार का वर्णन किस अनुछेद में किया गया है बताईए तो इस कोशन का सहुद्टर है option A अनुछेद 19 से लेकर अनुछेद 22 तक स्वतंतरता का अधिकार का वर्णन किया गया है अगला कोशन है सोसंड के विरूद अधिकार का उल्लेक किस अनुछेद में मिलता है बताईए तो सोसंड के विरूद अधिकार का उल्लेक किस अनुछेद में किया गया है इसका सहुत्तर है ओप्शन सी अनुछेद 23 से लेकर अनुछेद 24 तक धार्मिक स्वतंतर्ता का अधिकार का उल्लेख किस अनुछेद में किया गया है? अब यहाँ पे हम बात कर रहे हैं धार्मिक स्वतंतर्ता का तो धार्मिक स्वतंतर्ता का अधिकार का उल्लेख किस अनुछेद में किया गया है? इसका सयुत्तर है, option B, अनुछेद 25 से लेकर, अनुछेद 28 तक अनुछेद को उपर और भी वीडियो बनेंगे, क्योंकि एक ही वीडियो में 25 कोशन से काम नहीं चलेगा जैसे जैसे आगे पार्ट आएंगे, उसमें important अनुछेद को कवर कराये जाएंगे तो एक भी पार्ट मिस नहीं करिए संस्क्रिती और सिक्षा संबंधी अधिकार का उलेक समिधान के किस अनुछेद में किया गया है, बताइए संस्क्रिती और सिक्षा संबंधी अधिकार का उलेक संविधान के किस अनुछेद में मिलता है इसका सहुत्तर है उप्षन ए अनुछेद 29 से अनुछेद 30 तक शांती पुर्वक बिना हत्यारों के एकत्रित होने और साभा करने की स्वतंतरता कवणन किस अनुछेद में किया गिया है प्रश्न पे ध्यान दिजिए शान्ती पुर्वक बीना हथियारों के एकत्रित होने और साभा करने की आजादी का वन्नन किस अनुछेद में किया गिया है बताईए तो इसका सहुत्तर है ओप्शन सी अनुछेद 19 का बी यानि अनुछेद 19 का ख भारते समिधान में किस अनुछेद के तहत बोलने की स्वतंतरता परदान की गई है बोलने की स्वतंतरता का उलेक समिधान के किस अनुछेद में मिलता है अनुछेद 19 का क यानि अ ओप्शन ए भारते समिधान के किस अनुछेद में प्रेश की स्वतनतर्ता का वर्णन मिलता है बताईए तो यहाँ पर ध्यान देजिए बोलने की स्वतनतर्ता और प्रेश की स्वतनतर्ता का वर्णन एक ही अनुछेद में किया गया है अनुछेद 19 का का या फिर अनुछेद 19 का ए चलिए अगला कोशन है भारतिय समिधान के किस अनुछेद में देश की किसी भी छेतर में आवा गमन की स्वतनतर्ता का उलेख किया गया है बताईए आप देश के किसी भी हिस्से में आवा गमन कर सकते हैं उसकी स्वतनतर्ता का उलेख किस अनुछेद में किया गया है इसका सहीधानिक उप्चारों का अधिकार का वर्णन किस अनुछेद में किया गया है समयधानिक उप्चारों का अधिकार का वर्णन तो इसका सहीधानिक उप्चारों का अधिकार का वर्णन तो इसका सहीधानिक उप्चारों का अधिकार का वर्णन अमबेट करने भारती समिधान के किस अनुछेद को समिधान का आत्मा कहा है बताईजे तो समिधान की आत्मा किसे कहा जाता है अनुछेद 32 को समिधान के किस अनुछेद के तहट राश्ट्रपती देश का समयधानिक परधान होता है किस अनुछेद के थाथ प्रेसिडेंट देश का समयधानिक परदान होता है तो इसका सही उतर है option D, अनुछेद 52 Next, भारत के चारों सर्वोच नागरिक सम्मान यानि भारत रत्न, पदमे विभूसन, पदमे भूसन और पदमे स्ट्री समयधान के किस अनुछेद के तहथ परदान किये जाते हैं option B, सही उतर है, अनुछेद 18 इसके इलावा परमवेर चक्र, महवेर चक्र और वेर चक्र जो की सेनाओं को दिये जाते हैं, इन सभी पुरसकारों का भी वर्णन अनुछेद 18 में किया गया है छुवा छूत के उन्दमुलन का उपबंद समयधान के किस अनुछेद में मिलता है छुवा छूत के उन्दमुलन आ इस प्रिश्यता के उन्दमुलन आप लोग पढ़े हुईएगा, बताइए इस कवर्णन किस अनुछेद में किया गया है अनुछेद 17, option B भारत का कोई भी नागरिक किसी अन्य देश से बिना राष्ट्रपती की आग्या के कोई भी उपाधी स्विकार नहीं कर सकता यह बात किस अनुछेद में कही गई है बताइए तो भारत के किसी भी नागरिक को अगर कोई भी अन्य देश कोई उपाधी देता है तो इसके लिए भारत के राष्ट्रपती से अनुमती लेना जरूरी है ये बात किस अनुछेद में कहा गया है तो इस कोशन का सही उत्तर है option A, अनुछेद 18 अभी हम लोग देखे हैं कि भारत के चारो सर्वोच नागरिक पुरसकार परमवेर, महावेर और वेर चकर पुरसकार का वर्णन अनुछेद 18 में किया गया है और इस कोशन का भी सही उत्तर अनुछेद 18 है धर्म, मुलवश, जाती, लिंग, जन्म, अस्थान, आदी के अधार पर नागरिकों के परती, जीवन की किसी भी छेतर में भेद भाव नहीं किया जाएगा यहाँ बात किस अनुछेद में कही गई है बताईए कोशन को ध्यान पुर्वक पढ़िए और इस कोशन का सही उत्तर बताईए अनुछेद 15 में ये बात कहा गया है 6 से 14 वर्स के आयू के समस्त बच्चों को निशुल्क तथा अनिवारे सिक्षा उपलब्ध कराने का वंडन किस अनुछेद में किया गया है ये सारे के सारे चुनेंदा प्रश्ण है और यहाँ से बार बर पुछे जाते है तो रट जाना है एकदम से तो सही उत्तर है ओप्शन C अनुछेद 21 का A इसमें कहा गया है कि 6-14 वर्ष के आयू के समस्त बच्चों को निशुल्क तथा अनिवारे सिक्षा उपलब्ध कराये जाएगा किस समीति की अनुसंसा पर 22 समयधानिक संसोधन 1976 द्वारा मौलिक कर्तब्बे को भारती समयधान में जोड़ा गया बताइए तो इतना तो पता है कि मौलिक कर्तब्बे को जोड़ा गया 22 समयधान संसोधन 1976 के तहत लहिन किस समीति की अनुसंसा पर ये बताइए सरदार स्वन सी समीति की सिफारिश पर बारती समीधान में मौलिक कर्तब्ब्बे की संख्या कितनी है बताइए इस कोशन का सहुत्तर है उप्षन C अगला कोशन है भारत में निर्वाचन संबंधी उल्लेक समीधान की किस अनुछेद में किया गया है बताइए निर्वाचन संबंधी उल्लेक के बारे में पूछ रहा है अनुछेद 324 से लेकर अनुछेद 329 तक भारती समीधान में समीधान संसोधन संबंधी उल्लेक किस भाग में मिलता है यानि समीधान में जो संसोधन किया जाता है उसका उल्लेक समीधान के किस भाग में यानि पार्ट में किया गया है भाग 20 किस अनुछेद में मिलता है अब यहाँ पे अनुछेद के बारे में पूछ रहा है भाग 20 होगा और अनुछेद होगा 368 हिंदी को भारत की राजभासा के रूप में कब स्वीकार किया गया बताईए हिंदी को भारत की राजभासा के रूप में कब स्वीकार किया गया 14 सितंबर 1949 को चलिए अगला कोशन भारते समिधान के किस अनुछेद में राजभासा के संबंध में ब्यवस्था की गई है किस अनुछेद में अनुछेद 343 से लेकर अनुछेद 351 तक तो सही उत्तर होगा ओप्षन ए किस अनुछेद के तहत हिंदी भारत की राजभासा है बताईए अनुछेद 343 केकर यानि ए इसमें कहा गया है कि हिंदी भारत की राजभासा है तो ये थे समिधान के चुनिंदा टॉप 25 प्रश्ण जितना भी एसकोर है नीचे कमेंट करके बताईए ऐसे ही आगे हम लोग सिरेज चालू रखेंगे तो आप हमारे चैनल के साथ बने रहे हैं और ये वीडियो कैसा लगा है कमेंट करके ज़रूर बताना और लाइक और शेयर ज़रू करना अब मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए टेक कियार